हरे कृष्णा। टाइटल देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि आज का वीडियो किस बारे में है। हाँ, ये वीडियो उसी दिन के बारे में है जब दुनिया के हर दूसरे टीनेजर की एक्स्ट्रा क्लासेस होती है और हर युवक को अपने ऑफिस में ओवर टाइम करना होता है। आज के जनरेशन में बहुत ज्यादा पॉपुलर valentine's day. जैसे बच्चों के लिए चिल्ड्रंस डे होता है, टीचर्स के लिए टीचर्स डे होता है, वैसे ही लवर्स यानी प्रेमियों के लिए होता है ये valentine's day. इस दिन दो प्यार करने वाले लोग आपस में मिलते हैं और अपने रिलेशनशिप को, अपने प्यार को सेलिब्रेट करते हैं, कुछ मीठी मीठी बातें करके और एक दूसरे को गिफ्ट्स देकर। लेकिन आखिर ये प्यार होता क्या है? क्या ये कोई अच्छी चीज है या बुरी? क्या इससे हमारा फायदा होता है या नुकसान? आप सभी के घरों में चाकू तो होगा ही। अब ये जो चाकू होता है, इसी से हम सब्जियां काटते हैं और बहुत ही टेस्टी स्वादिष्ट व्यंजन बनाते हैं। लेकिन इसी चाकू से लोग एक दूसरे का कत्ल भी करते हैं। तो बताइए, चाकू अच्छा हुआ या बुरा? अब चाकू तो चाकू है, उसे कौन किस इरादे से, कैसी नीयत से इस्तेमाल करता है, इस पर निर्भर करता है। सच तो ये है कि प्रेम की परिभाषा हमारे समझ से परे है। प्रेम तो समर्पण है, निस्वार्थता है। ये कोई बंधन नहीं है, ना ही ये कोई ऊपरी दिखावा है। सही मायने में प्रेम हर उस कार्य में जाहिर होता है जो हम दूसरों की प्रसन्नता के लिए, उनकी संतुष्टि के लिए, उनकी खुशी के लिए खुशी-खुशी करते हैं, किसी स्वार्थ भरे इरादे से या पर्सनल इंटरेस्ट से नहीं। प्रेम भरा संबंध नुकसान फायदे के कोई बैलेंस शीट नहीं है। प्रेम का स्वभाव है केवल देना। जहां प्रेम होता है वहां अपने आप को सुखी करने की भावना नहीं होती। हम बहुत बार शारीरिक सुंदरता को प्रेम का आधार मान के चलते हैं, दूसरों को मन की नहीं बल्कि तन की आंखों से देखते हैं। वास्तविक प्रेम कोई व्यवसाय नहीं जिसमें रिश्तों का लेन देन हो। ये प्रेम थोड़ी है, ये तो काम वासना है, लस्ट है। लेकिन अगर ये लस्ट है तो फिर लव क्या है? क्या आप जानते हैं हमारे शास्त्र प्रेम के विषय में क्या कहते हैं? वे कहते हैं कि प्रेम वो है जो शाश्वत है, हमेशा है और हर क्षण बढ़ता है। लेकिन क्या इस जग में रहते हुए हम ऐसा प्रेम भाव किसी के लिए विकसित कर सकते हैं? हमारे शास्त्रों की माने तो बिल्कुल कर सकते हैं। और वास्तविक प्रेम, लगाव और आसक्ति का लक्ष्य है परम पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण।
स्वयं भगवान कहते हैं अहम भक्त पराधीन, यानी कृष्ण जो अजित हैं, स्वतंत्र हैं, जो प्रत्येक वस्तु के स्रोत हैं, वे अपने भक्तों के पराधीन हो जाते हैं और उनकी उंगलियों पर नाचते हैं। जब हम किसी से आकर्षित होते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं? हम उस व्यक्ति को पूरी तरह से इम्प्रेस करने का प्रयास करते हैं। हम उसके बारे में और जानने की कोशिश करते हैं, उसकी पसंद नापसंद, किन किन चीजों से उन्हें सबसे ज्यादा आनंद मिलता है आदि। हम पूरा प्रयास करते हैं कि उसे खुश और प्रसन्न रख सके और फिर हम उसके प्रति हमारा प्रेम और लगाव व्यक्त यानी एक्सप्रेस करते हैं। बस इसी तरह हमें भगवान श्री कृष्ण के व्यक्तित्व और उनकी लीलाओं के बारे में सुनना और पढ़ना चाहिए, जानने का प्रयास करना चाहिए कि हम भगवान श्री कृष्ण को किस प्रकार प्रसन्न और संतुष्ट रख सकते हैं। और फिर भगवान के प्रति जो प्रेम और आकर्षण महसूस होता है उसे मन ही मन में नहीं रखना है, उसे पूरी तरह से एक्सप्रेस करना है। मंदिर जाकर भगवान के सौंदर्य को सराहें, प्रेम पूर्वक उन्हें भोग लगाएं, उन्हें उपहार अर्पण करें। इस प्रकार हमेशा के लिए भगवान से प्रेम के बंधन में बंध जाएं और ऐसे रिश्ते को भगवान कभी नाकाम नहीं होने देते। ऐसा प्रेम शाश्वत है और हमेशा बढ़ता रहता है। तो आइए आज Valentine's Day पर इस संसार में आप जिससे भी प्रेम करते हैं उसके साथ मिलकर भगवान श्री कृष्ण से हमेशा के लिए प्रेममय संबंध जोड़ लीजिए। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.